नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा. इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे की रैबिसिप टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है. रैबिसिब टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और रैबिसिब टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं रैबिसिब टैबलेट पेट में उत्पन होने वाले एसिट की मात्रा को कम करती है Rebisip Tablet का उपयोग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बदहजमी होने पर, खटी दकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर Rebisip Tablet का उपयोग किया जाता है Rabisip Tablet को Dr. Antibiotic दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वज़ा से होने वाले Side Effects को कम करने के लिए भी लेने की सलाह दे सकता है जैसे दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़ा से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है इसलिए इन Side Effects को रोपने के लिए भी आपका Dr. Rabisip Tablet को दर्द की दवाओं के साथ लेने की सलाह दे सकता है ज्यादातर अंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य Side Effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है इसलिए अंटिबायोटिक दवाओं की वज़े से ये Side Effects ना हो इसलिए आपका Dr. Rabisip Tablet को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सलाह दे सकता है इसके अलावा Rabisip Tablet का उप्योग कुछ Medical Conditions जैसे Gastric Ulcer, Acid Reflux और Jolinger-Ellison Syndrome को ट्रीट करने के लिए भी किया जाता है जोलिंगर-Ellison Syndrome एक ऐसी स्थिती है जिसमें पेट में एसिड का उत्पादल बहुत अधिक होता है Rabisip एक ब्रैंड नेम है Rabisip Tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन रैबिप्राजोर होता है Rabisip Tablet 10MG और 20MG की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो क्रिप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि Rabisip Tablet की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Rabisip Tablet की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में Rabisip Tablet की वज़े से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं जैसे पेट में दर्ध, पेट से गैस निकलना, मुं में सूखापन, सिरदर्ध, शरीर की मासपेसियों या जोडों में दर्ध होना, चक्कर आना वद दस्थ होने की समस्या हो सकती है। इसके अलावा, Rabisip Tablet की वज़े से कुछ व्यक्तियों में कबस की समस्या भी हो सकती हैं. लंबे समय तक Rabisip Tablet का सेवन करने से, यानि कई महीनों या कई सालों तक Rabisip Tablet को लेने से, शरीर मेंsti, vitamin C, vitamin B, 12, calcium, iron और magnesium की कमी हो सकती हैं. इसलिए डॉक्तर की सला के बिना रैबिसिप टैबलेट को दो सप्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए। लंबे समय तक या दिन में कई बार रैबिसिप टैबलेट को लेने से आस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है। आस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड् बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है रैबिसिप टैबलेट की वज़से ऑस्टियो पोरोसिस तभी होता है जब रैबिसिप टैबलेट का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से रैबिसिप ट भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे की रैबिसिप टैबलेट को कैसे लेना रिक्मेंडेड होता है 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर रैबिसिप टैबलेट को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं रैबिसिप टैबलेट को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए रैबिसिप टैबलेट की खुराक, उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको रैबिसिप टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और संपान करा रही महिलाएं रैबिसिप टैबलेट को ले सकती है या नहीं। टैबलेट को नहीं लेना चाहिए.